Hello and welcome to the question of this tutorial. Equation का क्वेश्चन इस प्रकार से है कि एक steamer है, मतलब पानी में चलने वाला जहाज़ है, और वो डाउन स्ट्रीम जाता है। डाउन स्ट्रीम और अप स्ट्रीम के कंसेप्ट को मैंने पिछले ट्यूटोरियल में क्लियर किया था। तो कोई डिस्टेंस है जिसे वो कवर करता है और डिस्टेंस दो टाउन्स के बीच में है, 20 घंटा लगाता है। नीचे हिंदी में भी दिया गया, जिनको प्रॉब्लम हो हिंदी में पढ़ के समझ सकते हैं, जैसे यूपी बोर्ड के स्टूडेंट्स। तो डाउन स्ट्रीम जाने में वो 20 घंटे का समय लेता है। कमिंग अप स्ट्रीम, मतलब जब वो अप स्ट्रीम वापस जब लौटता है तो वो 25 आवर्स लगाता है सेम डिस्टेंस को कवर करने में। और स्पीड ऑफ द वाटर, मतलब स्पीड ऑफ द वाटर का मतलब जो नदी जो है वो 4 किलोमीटर पर घंटे की रफ्तार से बढ़ रही है। और आपको पता क्या करना है, you have to find out the distance between the two towns. आपको दो टाउन्स के बीच का डिस्टेंस पता करना है। चलिए स्टार्ट करते हैं कि ये नदी बह रही है, ठीक है, और जब steamer इस तरफ को जाता है तो वो अप स्ट्रीम जा रहा होगा, क्योंकि नदी जो बह रही है वो भी इसी तरफ को बह रही है, तो ये अप स्ट्रीम हो जाएगा उसका, और अप स्ट्रीम में उसकी स्पीड जो है वो प्लस होगी। स्पीड क्या होगी? प्लस होगी। कितनी प्लस होगी? 4 किलोमीटर, क्योंकि यहाँ पे 4 किलोमीटर दिया गया है। और जब वो वापस लौटेगा तो वो ऐसे जा रहा होगा, और ये वाटर जो मूव कर रहा है, जो नदी बह रही है, it will be against the flow of the river, that is why it will have to face the resistance. तो उसकी जो स्पीड है वो कम हो जाएगी। अब वो माइनस होगी 4, है ना, यहाँ पे वो प्लस फोर होगा, यहाँ पे माइनस फोर होगा। किसकी? steamer की स्पीड में अंतर आएगा। इस प्रकार क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए हमें शुरुआत ऐसी करनी पड़ती है लगभग, let the speed of the steamer in still water is equal to x kilometre per hour. तो उसकी जो डाउन स्ट्रीम स्पीड होगी वो हो जाएगी x प्लस फोर, क्योंकि यहाँ पर हमें speed of the water 4 kilometre दिया गया है पर आवर। और अप स्ट्रीम उसकी स्पीड हो जाएगी, वो हो जाएगी x माइनस फोर। और यहाँ पर हमें दिया गया है कि ये टाइम लेती है, मतलब ये स्पीड जो स्ट्रीम है वो डाउन स्ट्रीम जब जाता है तो सेम डिस्टेंस को कवर करने में टाइम लेता है 20 आवर्स, और ये टाइम लेता है जब वो लौटता है स्ट्रीम, steamer तो वो लेता है 25 आवर्स। तो अब हमारे पास स्पीड है, हमारे पास टाइम है, हम डिस्टेंस को पता कर सकते हैं। तो चलिए हम डिस्टेंस पता करते हैं। सबसे पहले हम डी वन निकाल लेते हैं। डी वन से हमारा मतलब है डाउन स्ट्रीम, जब वो steamer जाता है डाउन स्ट्रीम तब वो कितना डिस्टेंस कवर करेगा। और यहाँ हम डी टी टू निकालेंगे अप स्ट्रीम, जब वो river की के बहाव के अगेंस्ट जाता है तो कितना डिस्टेंस कवर करता है। आप जानते हैं डिस्टेंस दोनों स्थिति में क्या होगा, सेम होगा।
तो डाउन स्ट्रीम में आप जानते हैं कि जो डिस्टेंस है उसका जो फॉर्मूला होता है वो होता है स्पीड इनटू टाइम, ठीक है। तो ये हो जाएगा आपका स्पीड जो है वो एक्स प्लस फोर है, और इसको जब हम ट्वेंटी से मल्टीप्लाई करेंगे क्योंकि जो डिस्टेंस और टाइम है वो ट्वेंटी आवर्स है इसका, तो ये हो जाएगा x twenty x plus eighty, ठीक है। तो ये एक हमें मिला यहाँ पे, इसको हम यूज़ करेंगे, और यहाँ हो जाएगा एक्स माइनस फोर, क्योंकि जो आप स्ट्रीम उसकी स्पीड कितनी एक्स माइनस फोर है, और इसको हम मल्टीप्लाई करेंगे ट्वेंटी फाइव से, क्योंकि यहाँ पे इसका जो टाइम है ट्वेंटी फाइव दिया गया है, और ये जाके हो जाएगा twenty five x minus hundred, एक हमारा ये निकला। अब आगे बढ़ेंगे, according to condition of the question D one is equal to D two, है ना, बिकॉज डिस्टेंस इज सेम, क्योंकि डिस्टेंस जो है वो सेम है। ओके, तो इनको इनको हम इक्वल करेंगे, twenty x plus eighty is equal to twenty five x minus hundred. हम इसको थोड़ा सा पलट लेते हैं, twenty five x minus hundred is equal to twenty x plus eighty. तो ये हो जाएगा आपको ट्वेंटी फाइव एक्स और minus twenty x five x equal to eighty plus hundred. तो ये हो जाएगा x equal to one hundred eighty point five, काटेंगे तो ये आएगा आपका थर्टी सिक्स। तो एक्स की वैल्यू आ गई थर्टी सिक्स, ठीक है, ये हमें वैल्यू निकली। तो लेकिन हमें निकालना है यहाँ पे, क्या निकालना है, distance between the two towns. तो डिस्टेंस तो हमने एक्स माना नहीं था, क्योंकि हमारी जो एक्स है वो तो स्पीड ऑफ द steamer है स्टिल वाटर में। तो स्टिल वाटर में जब उसकी स्पीड मिल गई हमें, तो हम कोई भी एक वैल्यू यहाँ रख सकते हैं। तो डी वन या डी टू, क्योंकि दोनों से हमें किसी भी एक से निकाल सकते हैं, हम डी वन को यूज़ करते हैं। तो distance equal to speed into time equal to speed यहाँ पर है, जो ये स्पीड है इसकी एक्स प्लस फोर थी, यहाँ पे कितनी स्पीड थी एक्स प्लस फोर, तो हम यहाँ पे थर्टी सिक्स प्लस फोर करेंगे, यानी हो जाएगा फोर्टी, फोर्टी इंटू टाइम था ट्वेंटी, तो ये हो जाएगा आपका एट हंड्रेड के एम, यानी वो एट हंड्रेड के एम जाता है। और यही चीज़ आप डी टू से भी निकालोगे तो भी एट हंड्रेड निकल के आएगा। तो इसका जो डिस्टेंस है वो एट हंड्रेड किलोमीटर है। यही हमारा आंसर है। So the answer is equal to eight hundred K M. This is correct answer solved. अगले ट्यूटोरियल में एक और क्वेश्चन के साथ आपकी मुलाकात होगी हमसे। Bye bye.